आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं राशिद अहमद खान। सबसे पहले मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने नौवें रोजगार मेले में करीब इक्यावन हजार चयनित युवाओं को नियुक्ति पत्र वितरित किए। प्रदेश में बुजुर्ग पत्रकारों को प्रतिमाह दी जाने वाली सम्मान निधि बढ़ाकर बीस हजार रुपए की गई। मंत्रिपरिषद ने पत्रकार हितैषी महत्वपूर्ण निर्णयों को दी मंजूरी। बीजेपी ने प्रदेश में विधानसभा चुनाव के लिए जारी की तीसरी सूची, कांग्रेस की जल्द आएगी पहली लिस्ट। और एशियन गेम्स में भारत को घुड़सवारी में इकतालीस साल बाद मिला स्वर्ण पदक। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने आज वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से रोजगार मेले के तहत करीब इक्यावन हजार चयनित युवाओं को नियुक्ति पत्र वितरित किए। इस अवसर पर श्री मोदी ने कहा कि रोजगार मेला युवाओं को सशक्त बनाने और देश के विकास में उनकी सक्रिय भागीदारी के लिए सरकार के समर्पित प्रयास का एक रूप है। इस अवसर पर प्रधानमंत्री ने कहा कि आज देश ऐतिहासिक उपलब्धियों और फैसलों का गवाह बन रहा है। उन्होंने कहा कि कुछ दिन पहले ही देश की आधी आबादी को नारी शक्ति बंधन अधिनियम के रूप में बहुत बड़ी ताकत मिली है। श्री मोदी ने कहा कि महिला आरक्षण विधेयक पिछले तीस वर्षों से लंबित था, अब दोनों सदनों द्वारा रिकॉर्ड मतों से पारित हो गया है। रोजगार मेले देश भर के छियालीस स्थानों पर आयोजित किए गए। भोपाल में डाक विभाग द्वारा आयोजित कार्यक्रम में केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने चयनित उम्मीदवारों को नियुक्ति पत्र दिए। वहीं सागर में आयोजित रोजगार मेले में केंद्रीय मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र कुमार ने नियुक्ति पत्र प्रदान किए। इस दौरान उन्होंने कहा कि नवनियुक्त शासकीय सेवक अपना कार्य संवेदनशीलता के साथ करें ताकि समाज लाभान्वित हो। प्रदेश में वरिष्ठ एवं बुजुर्ग पत्रकारों को प्रति माह दी जाने वाली सम्मान निधि दस हजार रुपए से बढ़ाकर बीस हजार रुपए महीना कर दी गई है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में आज हुई मंत्रिपरिषद की बैठक में पत्रकारों के हित में कई महत्वपूर्ण फैसले किए गए। बैठक में सम्मान निधि प्राप्त करने वाले पत्रकार की मृत्यु होने पर आश्रितों को एक मुश्त आठ लाख रुपए की राशि दिए जाने का भी निर्णय लिया गया। इसके अलावा बैठक में अधिमान्यता प्राप्त पत्रकारों को आवास ऋण ब्याज अनुदान के अंतर्गत अधिकतम ऋण राशि सीमा बढ़ाकर तीस लाख रुपए करने को मंजूरी दी गई। वहीं बच्चों की शिक्षा के लिए बैंक ऋण पर उसके ब्याज पर पांच प्रतिशत अनुदान पांच साल के लिए सरकार वहन करेगी। बैठक से पहले मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना की दस हजारवीं हितग्राही अजीता राठौर और दस हजार एकवीं हितग्राही कुमारी आकांक्षा चौहान को अनुबंध पत्र प्रदान किए और उनके उज्जवल भविष्य के लिए शुभकामनाएं दी।
आयुष्मान भारत डिजिटल योजना के अंतर्गत सीहोर जिले की स्वास्थ्य सेवाओं को बेहतर बनाने और प्रत्येक व्यक्ति की एक यूनिक आईडी यानी आभा आईडी बनाने के लिए के साथ डिजिटल सुविधा प्रदान करने वाला सीहोर जिला प्रदेश का पहला जिला बन गया है। पिछले चार महीने से जिला अस्पताल सहित विकासखंड स्तरीय अस्पतालों में डिजिटल सेवाएँ प्रारंभ कर दी गई हैं। कलेक्टर प्रवीण सिंह ने इस संबंध में जानकारी देते हुए बताया कि जिला अस्पताल सहित जिले के सभी विकासखंड स्तरीय अस्पतालों में क्यूआर कोड के माध्यम से स्कैन एवं शेयर की सुविधा प्रदान की जा रही है। उन्होंने बताया कि जिले के सात लाख तिरतालीस हजार से अधिक नागरिकों की आभा आईडी तैयार कर ली गई है। जिले के छह स्वास्थ्य केंद्र पर स्कैनर लगाए गए हैं, जिससे अब तक मरीजों को लाइन में लगकर पर्ची बनवाने की जरूरत नहीं होगी, बल्कि वे स्वयं अपने मोबाइल फोन से क्यूआर कोड स्कैन कर एवं आवश्यक जानकारी दर्ज कर अपनी पर्ची जनरेट कर सकेंगे।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार BULLETIN यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर A I R news Bhopal page पर भी सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर अथवा A I R news app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
समाचारों में एक बार फिर आपका स्वागत है। प्रदेश में अब विधानसभा चुनाव में करीब दो महीने का वक्त बचा है। ऐसे में सत्ताधारी दल बीजेपी और विपक्षी पार्टी कांग्रेस की तैयारियाँ जोर शोर से जारी हैं। भाजपा ने आज तीसरी लिस्ट जारी की, इसमें एक ही नाम है। पार्टी ने अमरवाड़ा सीट से 33 साल की मोनिका भट्टी को प्रत्याशी घोषित किया है। मोनिका सात दिन पहले भाजपा भाजपा में शामिल हुई हैं। इससे पहले बीजेपी ने कल देर शाम उनचालीस उम्मीदवारों की दूसरी लिस्ट भी जारी की थी। बड़वानी से हमारे संवाददाता ने बताया है कि बीजेपी की दूसरी लिस्ट में जिले की चार में से दो सीटों पर उम्मीदवारों के नामों का ऐलान किया गया है। राजपुर से अंतर सिंह पटेल और पानसेमल से श्याम बर्डे को प्रत्याशी बनाया गया है। वहीं कांग्रेस प्रदेश में अभी तक प्रत्याशियों के नाम तय नहीं कर पाई है। हालाँकि उम्मीदवारों पर मंथन जारी है और उम्मीद की जा रही है कि जल्द ही कांग्रेस की सूची भी सामने आ सकती है। इससे पहले आम आदमी पार्टी 10 उम्मीदवारों की लिस्ट जारी कर चुकी है। वहीं बहुजन समाज पार्टी ने पिछले महीने सात प्रत्याशी घोषित किए थे। नर्मदापुरम जिले के चतरखेड़ा आंगनबाड़ी केंद्र में पोषण माह के तहत पोषण दिवस का आयोजन किया गया। इस दौरान गर्भवती और धात्री महिलाओं को बताया गया कि पौष्टिक भोजन शारीरिक और मानसिक विकास के लिए बहुत जरूरी है। वे भोजन में मोटे अनाज का उपयोग बढ़ाएँ और ज्यादा से ज्यादा खाद्य पदार्थों को भोजन में सम्मिलित करें। वहीं बच्चों के भोजन में पोषण बढ़ाने वाली चीजों को उनके स्वाद के अनुसार शामिल करें। आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं ने इस दौरान गर्भवती महिलाओं को तिरंगा थाली के बारे में अवगत करवाया। पोषण माह के अंतर्गत आयोजित कार्यक्रम में ग्राम की महिलाओं के लिए पौष्टिक व्यंजन की प्रदर्शनी भी लगाई गई और पौष्टिक व्यंजन के विषय में महिलाओं को समझाइश दी गई।
चीन में खेले जा रहे उन्नीसवें एशियाई खेलों में आज भारत ने तीसरा स्वर्ण पदक जीता। घुड़सवारी की टीम स्पर्धा में सुदीप्ति हजेला, दिव्या कीर्ति सिंह, हृदय छेदा और अनुष अग्रवाल की चौकड़ी ने पहला स्थान हासिल किया। भारत को इकतालीस साल बाद घुड़सवारी में स्वर्ण पदक मिला है। नौकायन में मध्यप्रदेश राज्य सेलिंग अकादमी की नेहा ठाकुर ने लड़कियों की आईएलसीए फोर डिंगी स्पर्धा में रजत पदक हासिल किया। पुरुषों की विंड सफर स्पर्धा में एबदाद अली ने कांस्य पदक पर कब्जा किया। पुरुष हॉकी में भारत ने सिंगापुर को सोलह एक से शिकस्त दी। प्रख्यात अभिनेत्री वहीदा रहमान को इस साल के Dada Saheb Phalke life time achievement पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। वहीदा रहमान ने गाइड, रेशमा और शेरा जैसी फिल्मों में काम किया है। केंद्रीय सूचना और प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर ने आज अपने सोशल मीडिया हैंडल पर सूचना और प्रसारण मंत्रालय के इस फैसले को साझा किया। श्री ठाकुर ने लिखा कि मुझे ये घोषणा करते हुए बेहद खुशी और सम्मान महसूस हो रहा है कि वहीदा रहमान को भारतीय सिनेमा में उनके उत्कृष्ट योगदान के लिए इस साल प्रतिष्ठित Dada Saheb Phalke life time achievement पुरस्कार से सम्मानित किया जा रहा है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। गुना जिले में मुख्यमंत्री उद्यम क्रांति योजना के तहत वाहन क्रय करने हेतु बेरोजगार युवाओं से तीन अक्टूबर तक ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। आईटीसी मिशन सुनहरा कल व सीपा संस्था द्वारा खंडवा जिले के ग्राम जलकुआ में सौर ऊर्जा को लेकर प्रशिक्षण आयोजित किया गया। सीहोर नगरपालिका परिषद के विद्युत शाखा के कर्मचारियों को आज नई साइकिल और सीढ़ी प्रदान की गई। बड़वानी के सेंधवा में लोकायुक्त पुलिस ने जनपद पंचायत सीईओ को पाँच लाख रुपए की रिश्वत लेते गिरफ्तार किया है। सागर संभाग आयुक्त डॉक्टर वीरेंद्र सिंह रावत ने सहायक ऑडिटर सचिन मिश्रा को कार्य में लापरवाही बरतने पर निलंबित कर दिया है। पन्ना टाइगर रिजर्व में लोकायुक्त पुलिस ने तीन हजार रुपए की रिश्वत लेते हुए एक क्लर्क को रंगे हाथ गिरफ्तार किया। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने नौवें रोजगार मेले में करीब इक्यावन हजार चयनित युवाओं को नियुक्ति पत्र वितरित किए। प्रदेश में बुजुर्ग पत्रकारों को प्रतिमाह दी जाने वाली सम्मान निधि बढ़ाकर बीस हजार रुपए की गई। मंत्रिपरिषद ने पत्रकार हितैषी महत्वपूर्ण निर्णयों को दी मंजूरी। बीजेपी ने प्रदेश में विधानसभा चुनाव के लिए जारी की तीसरी सूची, कांग्रेस की जल्द आएगी पहली लिस्ट। और एशियन गेम्स में भारत को घुड़सवारी में इकतालीस साल बाद मिला स्वर्ण पदक। इस BLETIN में इतना ही। नमस्कार।